आज मैं dwarf Dahlia के पौधे के बारे में पूरी जानकारी दूंगा कि इसके पौधे को कब ग्रो किया जाता है, किस potting mix में ग्रो किया जाता है, किस साइज के गमले में ग्रो किया जाता है, वाटरिंग कैसे करें, पौधे में कब कौन सी खाद और fertilizer दी जाए, अधिक संख्या में इसके पौधे से फ्लावर लेने के लिए क्या करना चाहिए। तो यदि आपने इसके पौधे को लगा रखा या फिर लगाने की सोच रहे हैं तो आप इस video को पूरा आखिर तक जरूर देखिएगा। Dahlia की बहुत सारी वैरायटीज आती है और उसी में से यह dwarf वैरायटी है। इस वैरायटी की ऊंचाई एक से डेढ़ फीट और मैक्सिमम पौने दो फीट तक होती है। इसके पौधे को कटिंग और सीड के माध्यम से लगाया जाता है। इसकी सॉफ्टवुड कटिंग को अगस्त, सितंबर और अक्टूबर, नवंबर तक लगाया जाता है। इसके पौधे की हार्डवुड कटिंग नहीं लगती है, हमेशा सॉफ्टवुड कटिंग को लगाया जाता है और कटिंग में दो तीन पत्ता होना चाहिए। कटिंग को सैंडी सॉइल में, कोकोपीट में भी लगा सकते हैं और सबसे बेहतर रिजल्ट कंस्ट्रक्शन सैंड में मिलता है। कटिंग से लगाए गए पौधे में कम वक्त में पौधा फ्लावरिंग पर आ जाता है। इसकी सीड को दस पंद्रह सितंबर के बाद से अक्टूबर नवंबर तक लगा सकते हैं और अधिकतर इसका plant सीड से ही ग्रो किया जाता है और आपको जो plant दिख रहा है इसको भी सीड से ही ग्रो किया गया था। यदि आप इसकी सैपलिंग खरीदना चाहते हैं तो नर्सरी पर आम तौर से अक्टूबर नवंबर पर इसका छोटा पौधा बिकने लगता है। आप खरीद सकते हैं। एक पौधे की कीमत आठ रुपये से लेकर दस बारह रुपये तक होती है। दिसंबर जनवरी में इसका मैच्योर plant भी बिकने लगता है, जिसमें फ्लावर खिला होता है या फिर फ्लावर बड लगी होती है। ऐसे पौधों की कीमत दिसंबर जनवरी में अस्सी रुपये से लेकर डेढ़ सौ रुपये तक होती है। फरवरी मार्च में पौधे की कीमत कम हो जाती है। इसके पौधे में फ्लावर दिसंबर से खिलना शुरू होता है और फरवरी मार्च तक खिलता रहता है। अप्रैल में भी कुछ फ्लावर खिल जाता है, लेकिन फरवरी मार्च में सबसे ज़्यादा पौधे में फ्लावर खिलता है। बात की जाए इसके potting mix की, तो यदि आपके पास सैंडी सॉइल है तो उसमें 25 से 30 प्रतिशत कंपोस्ट को मिलाकर पौधे को लगा दीजिए। दूसरे टाइप के potting mix में 40 प्रतिशत मिट्टी, 30 प्रतिशत कोकोपीट और 30 प्रतिशत कंपोस्ट को मिलाकर पौधे को लगा दीजिए। तीसरे टाइप के potting mix में 50 प्रतिशत मिट्टी, 30 प्रतिशत कंपोस्ट और 20 प्रतिशत सैंड को मिलाकर लगा दीजिए। चौथे टाइप के potting mix में 50 प्रतिशत मिट्टी और 50 प्रतिशत कंपोस्ट को मिलाकर लगा सकते हैं। पांचवें टाइप के potting mix में 50 प्रतिशत कोकोपीट और 50 प्रतिशत कंपोस्ट को मिलाकर लगा दीजिए। इन पांचों में से जो भी आपके पास potting mix है उसमें आप इसके पौधे को लगाइए और पानी हिसाब से दीजिए। बात की जाए गमले के साइज़ की, तो इसके एक पौधे को आठ से दस इंच तक के गमले में लगाना चाहिए। इससे छोटे गमले में भी पौधे की ग्रोथ हो जाती है, लेकिन जो रिजल्ट मिलना होता है वो रिजल्ट नहीं मिल पाता है। इसके अलावा ये नर्सरी पॉट है। इस गमले को मैंने पच्चीस रुपये में ख़रीदा था और क्योंकि ये नर्सरी पॉट है इसमें इतनी स्पेस है जितनी जगह आठ इंच के मिट्टी के गमले में होती है। कुल मिलाकर दस इंच के गमले में इसकी ग्रोथ सबसे बेहतर होती है।
पौधे में पानी देने में इस बात का ख्याल रखिए, इसमें पानी हिसाब से देना चाहिए क्योंकि इसकी मिट्टी में ट्यूबर होता है, यानी कि इसका बल्ब होता है। पौधे की जैसे जैसे ग्रोथ होती है तो इसकी कुछ जड़ मोटी होती चली जाती है, जिसे हम ट्यूबर कहते हैं। पानी की अधिकता से उसमें सड़न शुरू होती है और पौधा मरने लगता है। तो बेहतर है कि पौधे में पानी तभी दीजिए जब एक डेढ़ इंच की मिट्टी सूख जाए, और जब पानी दीजिए भरपूर दीजिए, मिट्टी के ज़र्रे ज़र्रे तक पानी को पहुंचा दीजिए और इतना भर दीजिए कि ड्रेनेज होल के रास्ते थोड़ा पानी बाहर निकल जाए। इसके पौधे को ऐसी जगह पर रखना है जहां पर सबसे ज़्यादा धूप आती हो। यह सन लविंग प्लांट है और पूरे दिन की धूप इसे पसंद है। यदि इसे धूप कम दिया जाएगा तो इसके दो पत्तों के बीच की दूरी बढ़ जाएगी, जिससे पौधा लंबा होने लगेगा, पौधे की ब्रांचेस कम होगी, फ्लावर भी कम होगा और फ्लावर का साइज भी छोटा रह जाएगा। इसीलिए ऐसी जगह पर रखना जहाँ पर सबसे ज़्यादा धूप आती हो। बात की जाए खाद और fertilizer की, तो इसके पौधे में हर पंद्रह दिनों के अंतराल पर मस्टर्ड केक का लिक्विड खाद या फिर कंपोस्ट टी को देना है। मस्टर्ड केक के लिक्विड खाद को बनाने के लिए 100 ग्राम मस्टर्ड केक को 10 लीटर पानी में तीन दिन के लिए छोड़ देना है और फिर चौथे दिन पौधे में दे देना है। इसे हर पंद्रह दिनों के अंतराल पर देना है। और इसके साथ ही साथ दो केमिकल fertilizer भी दिया जाए तो और बेहतर रिजल्ट मिलता है। यह सीजनल प्लांट है जिसे ग्रो होने के लिए समय कम मिलता है, तो बेहतर है केमिकल fertilizer देकर इसकी ग्रोथ को कम समय में ज़्यादा किया जाए। तो सबसे पहला केमिकल fertilizer लेना है D A P, di ammonium phosphate, और दूसरा लेना है पोटास। आप एन पी के जीरो जीरो पचास को भी ले सकते हैं। इन दोनों को बराबर मात्रा में मिला देना है। और फिर उसके बाद यदि पौधा छोटा है तीन चार इंच का, तब आपको पंद्रह दिनों के अंतराल पर मस्टर्ड केक का लिक्विड खाद देना है और हर सात दिन के अंतराल पर आधा ग्राम इस मिक्स को भी दे देना है। तने से हटकर देना है और देने के बाद पानी भी दे देना है और इसे आप मस्टर्ड केक के लिक्विड खाद के साथ भी दे सकते हैं। देने के बाद गुराई नहीं करनी है, देने से पहले मिट्टी की गुराई कर सकते हैं। फिर जैसे जैसे पौधा बड़ा होता जाए वैसे वैसे fertilizer की मात्रा को बढ़ाते जाना है। जब पौधा इस साइज का हो जाए तब आपको दो ग्राम इस मिक्स को देना है हर सात दिनों के अंतराल पर, और मस्टर्ड केक या फिर कंपोस्ट टी को पंद्रह दिनों के अंतराल पर देते रहना है। मैं फिर कहता हूँ, जब भी आप पोटास fertilizer का किसी भी पौधे में इस्तेमाल करें तो तभी इस्तेमाल करें जब मिट्टी में नमी हो या फिर fertilizer को देने के बाद पानी दीजिए।
यदि आपके पास डीएपी और पोटास नहीं है तो हर पंद्रह दिन के अंतराल पर मस्टर्ड के का लिक्विड खाद या फिर कंपोस्ट टी को तो देना ही है और डीएपी पोटास की जगह पर बैलेंस्ड एनपीके को दे सकते हैं। लेकिन बेहतर है कि दो ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से किसी भी बैलेंस्ड एनपीके को घोलकर पौधे के पत्ते पर स्प्रे किया जाए हर सात दिनों के अंतराल पर। इस बात का भी ख्याल रखिएगा, यदि आपके पौधे का पत्ता हरा भरा है और पौधा बड़ा भी हो चुका है और पौधे में फ्लावर बड नहीं लग रही है, इसके लिए आप ऐसा एनपीके इस्तेमाल कर सकते हैं जिसमें एन बहुत कम हो या फिर बिल्कुल भी ना हो और साथ में पी और के लगभग बराबर हो। और अगर वैसा एनपीके नहीं मिल रहा है तब आप ऑर्गेनिक खाद को बंद कीजिए और सिर्फ डीएपी और पोटास को दीजिए, क्योंकि डीएपी में फास्फोरस छियालीस प्रतिशत रहता है और, और नाइट्रोजन कम रहता है और पोटास में पोटेशियम ज़्यादा होता है और नाइट्रोजन और फास्फोरस ना के बराबर रहता है। तो जब इसे फास्फोरस और पोटेशियम तो पौधे में कलियां भी लगने लगेगी। लेकिन हाँ, खाद देने के साथ साथ पौधे को ऐसी जगह पर रखना है जहाँ पर पूरी दिन की धूप आती रहे। इसके पौधे से अधिक संख्या में फ्लावर लेने के लिए सबसे पहला काम करना है पौधे को ऐसी जगह पर रखना है जहां पर सबसे ज़्यादा धूप आ रही हो। दूसरा काम करना है सही potting mix में लगाना है। तीसरा काम करना है पानी का ख्याल रखना है। चौथा काम करना है खाद और fertilizer देना है समय समय पर। पांचवा काम करना है जो भी फ्लावर खिलकर सूख जाए यानी फ्लावर पुराना हो जाए, उसकी पंखुड़ी गिरने लगे तो उस फ्लावर को तोड़कर हटा देना है। यदि पौधा हाइब्रिड की एफ वन वैरायटी के सीड से ग्रो किया गया होगा तब आप इसके सीड को सेव करके नहीं रख सकते हैं। अगर आप रखते हैं तो उसके बाद पौधे को ग्रो करेंगे और उसमें फ्लावर खिलेगा तो उसकी क्वालिटी अपने मदर प्लांट जैसी नहीं होती है और उस पौधे में बीमारी भी ज़्यादा लगती है। एफ वन के अलावा किसी और वैरायटी का प्लांट है तब आप इसके सीड को सेव करके रख सकते हैं। यदि आप इसके सीड को सेव करके रखना चाहते हैं तो पौधे में सिर्फ एक ही फ्लावर को छोड़िएगा, बाकी जो भी फ्लावर खिलकर सूख जाए उसे तोड़कर समय समय पर हटाते रहिएगा। और जब पौधे का सारा फ्लावर खिल जाए फिर वो सीड पॉड बन जाए और पौधा सूखने लगे और सीड पॉड भी सूख जाए तब आपको पौधे से सीड को फूल के अंदर से निकाल लेना है और छायादार जगह में सुखाकर कागज में लपेट कर रख दीजिए। बात की जाए इसमें लगने वाली डिजीज़ की तो वैसे तो इसके पौधे में इंसेक्ट और फंगस कम से कम लगती है, लेकिन पानी ज़्यादा देने पर रूट रॉट होता है और इसके ट्यूबर में सड़न शुरू होती है और ट्यूबर के सड़ने से पौधा धीरे धीरे मरने लगता है। पौधे की कुछ जड़ समय के साथ ही साथ मोटी हो जाती है, जिसे ट्यूबर कहते हैं। तो पानी हिसाब से दीजिए, बहुत सारी फंगल डिजीज नहीं लगेगी। और साथ ही साथ पौधे को पूरी धूप में रखिए और दो पौधों के बीच में अंतर रखिए और ऐसी जगह पर रखिए जहां पर वायु संचार होती रहे। और जो फ्लावर खिलकर सूखने लगे उसे तोड़कर हटा दीजिए। अगर आप बीज के लिए फ्लावर को रखना चाहते हैं तो फ्लावर के बाकी हिस्से को रहने दीजिए और जब उसकी पंखुड़ी सूख जाए तो उसे हटा दीजिए। जब पंखुड़ी पौधे पर ही सूखती है तो कई दफ़ा कुहासे की बूंद की वजह से सड़ने लगती है, जिससे फंगस लगता है। इसके अलावा एफिड, थ्रिप्स, माइट, मिलीबग और वाइट फ्लाई लगने का खतरा रहता है। ख़ास तौर से एफिड, थ्रिप्स और माइट। एफिड का कलर काला, येलो और ग्रीन भी होता है। तो जब शुरुआत में ही पौधे पर दिखे तो उसे हाथ से मसल कर हटा दीजिए या फिर नीम ऑयल सोल्यूशन का इस्तेमाल कीजिए। प्रॉब्लम ज़्यादा हो केमिकल इंसेक्टिसाइड का इस्तेमाल कीजिए। थ्रिप्स के लगने पर इसकी फ्लावर बड काली पड़ने लगती है और यहाँ तक कि फ्लावर बड खिलने से पहले गिर जाती है और कभी-कभी कुछ फ्लावर खिलता है तो उसका साइज़ टेढ़ा मेढ़ा होता है। और थ्रिप्स लगने पर पौधे के पत्ते का साइज़ भी बिगड़ जाता है, पत्ते में ऊबर खाबर हो जाती है। आमतौर से थ्रिप्स भी कम लगता है, लेकिन पौधे में लग चुका है और अगर प्रॉब्लम ज़्यादा है तब आप केमिकल इंसेक्टिसाइड का इस्तेमाल कीजिए। एफिड और थ्रिप्स के लिए अमीराक्लोप्रिड केमिकल के इंसेक्टिसाइड का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कॉन्फिडो। एक एम एल को एक लीटर पानी में घोलना है और पौधे के पत्ते पर स्प्रे कर देना है, पौधे के पत्ते के ऊपर भी और नीचे भी। ये सिस्टमेटिक है, पौधे के सिस्टम में घुसकर कीट को ख़त्म कर देता है और इस इंसेक्टिसाइड से वाइट फ्लाई पर भी कंट्रोल हो जाता है। पर किसी भी केमिकल इंसेक्टिसाइड को इस्तेमाल करने से पहले इस बात का ख्याल रखिए, यदि पौधे में फ्लावर खिला हुआ है तो बेहतर है इस्तेमाल मत कीजिए, क्योंकि जब फ्लावर खिल जाता है उसका पोलन एक्सपोज हो जाता है तो बहुत सारी पोलिनेटर इसके पोलन का इस्तेमाल करती है और केमिकल इंसेक्टिसाइड के इस्तेमाल की वजह से पोलिनेटर की ज़िंदगी ख़तरे में पड़ जाती है। तो फ्लावर अगर नहीं खिला हुआ है, अगर सिर्फ इस साइज़ का फ्लावर है जो तीन चार दिन में खिलने वाला है, तब आप केमिकल इंसेक्टिसाइड का इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर पूरी तरीके से फ्लावर खिल चुका है और इस्तेमाल करने की ज़रूरत है तो इस्तेमाल कीजिए और पौधे को उठाकर ऐसी जगह पर रख दीजिए जहां पर पॉलिनेटर ना आती हो। लेकिन हाँ, रूम के अंदर मत रखिएगा, यानी कि जहाँ पर इंसान रहते हों वहाँ पर नहीं रखना है। मुझे इंसेक्टिसाइड इस्तेमाल करने की ज़रूरत पड़ती है और पौधे में इक्का दुक्का फ्लावर खिला हुआ होता है तो मैं उस फ्लावर को तोड़कर हटा देता हूँ और इंसेक्टिसाइड का इस्तेमाल करता हूँ।
इसके पौधे को सपोर्ट देने की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि पौधे की ब्रांच अंदर से खोखली होती है। खोखली होने के कारण फ्लावर के वजन से या फिर जब तेज़ हवा चलती है तो उससे इसकी ब्रांच टूट जाती है और एक दफ़ा इसकी ब्रांच टूट गई तो फिर पौधा सही सलामत नहीं रह पाता है। इसलिए पौधे में दो तीन बैम्बू स्टिक या फिर लकड़ी की स्टिक को लगा देना चाहिए ताकि तेज़ हवा चलने से पौधा ना टूटे। और बेहतर है कि जब प्लांट छोटा हो तभी इसे सपोर्ट दे देना चाहिए।